नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल पे और मैं नवीन पारिक और आज लेकर के आ गया हूँ आपके लिए बहुत शानदार वाली खुशखबरी जिसका आपको बहुत लंबे समय से इंतजार था। काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे सर यूपी सीएचओ वाला जो पाँच हज़ार वाली वैकेंसी का क्या हुआ, पाँच का क्या हुआ। मैंने उनको यही बोला था, मैंने कहा वेट करो क्योंकि आरटी लगा चुके हैं हमने, आरएमएल के ऊपर भी लगा दी है मैंने और इन्हीं एग्ज़ाम के ऊपर भी लगाई है, क्योंकि रेलवे के ऊपर और UP CHO के ऊपर, आरएमएल के ऊपर और राजस्थान जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी उन सब के ऊपर आरटीआई लगाई हुई है। तो वेट करो क्योंकि जब भी मैंने कहा था कि कोई भी फेक इन्फॉर्मेशन आप तक प्रोवाइड नहीं करी जाएगी अगर ट्रू आएगी तो चलो शुरुआत करते हैं। ट्रू क्या आई है भाई, आप सभी के लिए बहुत अच्छा मौका भी आया, जो प्रे जो न्यूली फ्रेशर बच्चे हैं उनके लिए भी आ गया इसमें। तो बात यह है कि सबसे पहले एक फॉर्म भरे गए थे अपने पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस को, यानी कि सोच सकते हो आज से कितने महीने पहले यूपी सरकार ने जो है यूपी सीएचओ के फॉर्म भरे थे पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी, है ना, five thousand five hundred eighty two post के ऊपर जो है फॉर्म फिलअप हुए थे, जो कि UP CHO की एक सीएचओ वैकेंसी थी, ठीक है। और जिसकी आपको याद होगा वो साइटें बड़ी धीरे धीरे चल रही थी, बैक हो रहे थे फॉर्म और कब कम से कम इस फॉर्म को भरने में दो से तीन घंटे का समय भी लग रहा था। बच्चों को वापस रिमाइंड करवा रहा हूँ ताकि वो जो संघर्ष के दिन भूलो नहीं आप, है ना। तो हुआ ये था कि इस वैकेंसी के अंदर जो है अब ये वैकेंसी क्या हो गई है, बढ़ कर के आ गई है। पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पोस्ट तो थी, अब ये जो रिवाइज हुई है वैकेंसी सात हज़ार जीरो एक पोस्ट पे। अब आप सोचोगे सर ये क्या मामला हो गया, पोस्ट इसमें कुछ बढ़ गई है। पोस्ट बढ़ने का कारण तुम्हें पता ही होना चाहिए यार क्या होता है। पोस्ट बढ़ने का कारण है कि जो नए वाले बच्चे हैं वो भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। चलो ठीक है सर, सैलरी पैटर्न क्या था इसका, पच्चीस हज़ार तो वो थी और दस हज़ार ये है, तो पच्चीस और दस लगभग पैंतीस हज़ार रुपये आपके खाते में आ जाएगी महीने के महीने, और आप क्या बन गए हो, हज़ारपति बन जाओगे, ठीक है। और इसके जो लाइव एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको पता ही है, पच्चीस दस दो हज़ार चौबीस यानी सॉरी अट्ठाईस, यानी कि आज पच्चीस को आया था ये और अट्ठाईस को इसके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे। अब आपके दिमाग में वो क्वेश्चन है कि सर जो फॉर्म हमने तो भरा था क्या वापस भरना है क्या? कुछ कुछ बच्चे कह रहे थे सर ये तो भर्ती कैंसिल हो गई। मैंने उन्हें बोला था, मैंने कहा जब तक कोई भी पुख्ता इन्फॉर्मेशन आपके पास में नहीं हो भ्रमित ना करें, क्योंकि ऐसा कुछ होता ही नहीं है। सरकार के द्वारा निकाली गई वैकेंसी जब निरस्त होती है, पहले बात तो निरस्त होती नहीं है, जब होती है तो उसका सर्कुलर आ जाता है, है ना, बहुत जल्दी बता दिया जाता है। तो इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो 28 तारीख से स्टार्टिंग है, सुबह 11 बजे से स्टार्ट है और जो इसकी क्लोजर होने की डेट है वो सत्रह ग्यारह है। अब रही बात उन बच्चों की जिन बच्चों ने इसका जो फॉर्म है, जिन बच्चों ने इसका फॉर्म जो पहले भर चुके हैं उनके लिए क्या है, तो देखो आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वापस मौका आया है। फॉर्म तो आपको वापस नहीं भरना है। आप इस यूपी जो एनएसएम की जो साइट है W W W dot U P N R H M dot government dot in, इसके ऊपर आप जाइए और अपने फॉर्म को देख लीजिए। आपको वापस form refill करने की जरूरत नहीं है। नीचे लिखा हुआ भी है कि जिन बच्चों ने पहले आवेदन कर चुके हैं वह बच्चे मतलब रजिस्टर्ड हैं, उनको वापस आवेदन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप चाहते हो कि उस फॉर्म में कुछ मिस्टेक हुई है तो उनके लिए वापस मौका है कि अपने फॉर्म को क्या करो, सुधार कर लो। और जो नए बच्चे जितने भी जो फ्रेशर इस बार पास आउट हुए हैं उनके पास मौका है कि आप फॉर्म भर लो। अब रही बात को, कौन किस ज़िले से भर रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के कुछ ज़िले हैं, तो उन सभी के लिए अपन बात करने के लिए नीचे टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है, तो आप आइए और टेलीग्राम ग्रुप को वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। और दूसरा चीज़, टेलीग्राम के ऊपर हमने एमसीक्यू सीरीज चला रखी है, तो जो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। जैसे ये देखिए, एग्जाम होने के बाद में जैसे रैंक निकलती है, जैसे देखिए विजय प्रीति लोहिया जो की है, इन सब बच्चों की रैंक निकलती है और इसमें क्या होता है, उनका डेली डेली बेस पे एनालिसिस हो जाता है। ये बीस की रैंक थी जो हमारे इसमें है, ठीक है। तो ये ग्रुप आप ज्वाइन कर लेना ताकि क्या है कि बेहतरीन आपको एमसीक्यू सेशन भी मिल सके और सभी बच्चों के साथ अगर आप लाइव टेस्ट देते हो तो आपकी रैंक भी जल्दी से जल्दी आपको डिक्लेयर कर दी जाएगी इस ग्रुप के माध्यम से। और भी कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन या फिर और कुछ भी अपडेट होगी तो हम इस ग्रुप में डाल देंगे। और अगर किसी बच्चे को ऐसा है कि मुझे कुछ क्वेरी है या फिर अगर कुछ क्वेश्चन पूछना है तो वो भी मुझे यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर पर्सनल मैसेज कर सकता है, मैं उसका भी जो उसको रिप्लाई दे दूँगा, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, जो जिला आप सिलेक्टेड है वो थोड़ा ध्यान से करिएगा। और इसमें खैर अब तो म्यूचुअल ट्रांसफ़र भी हो चुका है, पर हाँ एक बात ध्यान रखिएगा, जो भी नए फ्रेशर बच्चे फॉर्म भर रहे हैं, इस भर्ती का एक नियम था वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें यह है कि अगर आप उसमें कुछ टाइम पीरियड दे रखा है, कुछ दो साल या ऐसा कुछ टाइम पीरियड है, उससे पहले अगर आप अपनी इस जॉब को छोड़ते हो तो आपको जो है ढाई लाख रुपए का बॉन्ड आपको सरकार को पहले देना होगा, उसके बाद आप इस जॉब को छोड़ पाओगे। तो वह बच्चे जिनका ऐसा है कि नहीं मुझे तो अभी, अब आपको दिमाग में एक कन्फ्यूज़न होगा कि सर ढाई लाख रुपए देने, मतलब अगर आपने चार दिन भी जॉब करी है और आपका कहीं दूसरी जगह पर सिलेक्शन हो जाता है, फिर आप इस जॉब को जैसे ही रिज़ाइन करते हो तो आपको ढाई लाख रुपए का बॉन्ड आपको पे करना होगा, ठीक है। तो काफ़ी बच्चे के दिमाग में ये भी होगा कि सर क्या इसको फॉर्म को फिर भरें या फिर नहीं भरें, या फिर जब नंबर आ जाए तो ज्वाइन करें या नहीं करें। कुछ बच्चों का ये होगा सर एग्ज़ाम एग्ज़ाम इसके नहीं होंगे, ये भी बता देता हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम इसमें इसलिए नहीं होंगे क्योंकि ये जो आपके टेंथ है, ट्वेल्थ है और जो बीएससी नर्सिंग की है, इनके हिसाब से इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर है, तो एग्ज़ाम होगा नहीं। और सबसे बड़ी बात यह कि तो अब आपको ज्वाइन करना है या नहीं करना है उसके बारे में क्या कुछ मेरा ओपिनियन ये कहता है भाई, आ, क्योंकि मैं भी देखिए 2023 का ही पास आउट हूँ, ठीक है, और बच्चों के साथ अपन मेल जोल भी पूरा है कि ठीक है, सभी साथियों से जब हम मिलते हैं बातचीत करते हैं तो उससे एक पता चलता है कि आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करना चाह रहे हो, जैसे प्राइवेट सेक्टर है तो उसका कुछ वो नहीं है यार कि कितने दिन आपको रखें। दस हज़ार रुपये आपको मिलते हैं, दस हज़ार रुपये में बेसिकली कुछ होता भी नहीं है, ठीक है। आपको अगर काम सीखना है या फिर मुझे लगता है ये सरकार की बेहतरीन स्कीम होती है कॉन्ट्रैक्ट बेस वाली। इसमें क्या है कि आप एक बार के लिए ज्वाइन कर लो, जैसे मैं हूँ तो मेरे पास में वैकेंसी जितनी भी आई है तो उसमें जनरल कैटेगरी की वजह से कुछ पॉइंटों का मामला रहता है, सीटें बहुत कम रहती है, अभी तक कोई बड़ी भर्ती भी नहीं है जिसमें सीटें ज़्यादा थी। और किसी किसी के एग्ज़ाम के जो रिजल्ट हैं, जैसे डीएसएसबी का पेपर कब हुआ, इसका रिजल्ट कब तक आएगा, इस प्रोसीजर में लगभग मान के चलिए आप सात आठ महीने का टाइम लग जाता है।
तो मैं अगर यहाँ समझता हूँ कि अगर आप तीस हज़ार रुपये यहाँ कमा रहे हो तो लगभग आप इतने महीनों में तो कमा ही लोगे, है ना? जितना आपको बॉन्ड भरना उतने में कमा लोगे। तो आपके दिमाग में जो मेंटल प्रेशर होता है और जो दूसरा कोई प्रेशर होता है कि यार अभी तक जॉब लगी नहीं या फिर, और गवर्नमेंट जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की एग्ज़ाम जो भी होती है, एम्स की भी पोस्ट है आपको पता ही है, लगभग पंद्रह सौ सोलह सौ इतनी पोस्ट आती है। तो गर्ल्स के लिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा एट्टी ट्वेंटी वाला भी है मैटर, उनके तो और बेनिफिट है। और जो दूसरे एग्ज़ाम होते हैं जैसे यूपी साइड का R M L S G P G जो भी एग्ज़ाम हो रहे हैं, जी एम सी जो भी, इनमें क्या है कि इन इन स्टेट में जो है सारा आरक्षण काउंट हो रहा है। तो O B C S T S T जो भी लग रहा है, ई डब्ल्यू एस वगैरह, वो वहाँ पे काउंट होता है। तो बड़ी भर्ती तो अभी तो कुछ है भी नहीं, इसीलिए मेरा मानना यही रहता है कि आप एक बार के लिए ज्वाइन कर लो, और अगर आपका किसी सेंट्रल गवर्नमेंट में हो जाए उस समय छोड़ देना, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में तो भाई दो तीन महीनों में तो तुम <clears throat> जो पूरे कमा लोगे ना ढाई तीन लाख रुपए तो तो तब तक के लिए आपके पास एक सपोर्टिव सिस्टम है। और जो बच्चे भी कोचिंग वगैरह करा उन्हें टाइम लगेगा सिलेक्शन में, ऐसा तो है नहीं सिलेक्शन बातों से होता है, मेहनत खूब करनी पड़ती है। मैंने उन उन बच्चों को भी देखा है जिनके दो दो साल और तीन तीन साल हो गए बहुत इंटेलिजेंट होने के बावजूद भी, क्योंकि इतनी सी सीटों में बहुत डिफ़िकल्ट मामला होता है। तो बेस्ट ऑफ लक। और अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम चैनल पे आके अपने जो भी अपने भाव विचार प्रस्तुत करना चाहते हैं कर सकते हैं। और हाँ, जिन बच्चों ने आर एम एल का और एस जी पी जी का फॉर्म वगैरह भरा है या फिर और आगामी कोई फॉर्म भरना चाहते हैं तो वो अपना जुड़िए, ताकि क्या है कि यूनिटी के साथ अपन चल रहे हैं। ठीक है भाई, थैंक्स।